दोस्तों, आप सबका स्वागत है हमारे किचन में और आज हम बनाएंगे pethe ki mithaai ka halva, एकदम नया तरीका, नया लुक। दोस्तों, मैंने ये बिना देसी घी के इसे बनाकर तैयार करेंगे। pethe ki mithaai ka halva तो मैंने पहले भी बनाकर दिखाया है, लेकिन वो मैंने देसी घी से बनाया था और आज हम इसे बनाएंगे बिना देसी घी के, जो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और स्वादिष्ट होगा। एकदम नया तरीका, नया लुक होगा। बहुत ही ज़्यादा गजब का halwa है। इसके गुणों के बारे में दोस्तों मैंने पहली वीडियो में भी आपको बताया था कि इसके क्या-क्या फ़ायदे हैं और कितना भरपूर मात्रा में इसमें गुण हैं। तो दोस्तों उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वो वीडियो देख सकते हैं। लेकिन फिर भी मैं इस, इसके बारे में लास्ट वीडियो में ज़रूर बताऊंगी कि इसके क्या-क्या फ़ायदे होते हैं। वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें, वीडियो को स्किप मत करना। अगर आप पूरी वीडियो देखते हैं तो आपको अच्छे से जानकारी होगी। तो दोस्तों इस चीज़ का ख्याल रखना है कि आप जब यह halwa बनाएं तो इसका खाने का तरीका ज़रूर होता है। तो खाने का तरीका भी मैं लास्ट वीडियो में ज़रूर बताऊंगी। तो दोस्तों मैंने यहाँ पर ले लिया है pethe ki mithaai, यहाँ पर ढाई किलो लिया है, यानी दो किलो पाँच सौ ग्राम। और इस तरह की pethe ki mithaai होती है। मैंने इसको यहाँ पर कद्दूकस कर लिया है, आप देख सकते हैं बिल्कुल बारीक, एकदम बारीक बारीक कर लिया है। और यहाँ पर लिया है मैंने सूखा नारियल, जो कोकोनट होता है, सूखा लिया है, कहीं कहीं इसको गोला भी बोला जाता है। तो दोस्तों मैंने इसको भी कद्दूकस कर लिया है और यहाँ पर मैंने नारियल गोले को भी मैंने कद्दूकस कर लिया है। दोनों चीज़ों को हमें कद्दूकस कर लेना है। इसे कद्दूकस करना बहुत ज़रूरी होता है दोस्तों। अब हम यहाँ पर लेते हैं एक कढ़ाई। इतनी बड़ी कढ़ाई लेंगे जितनी बड़ी में हम आराम से ये halwa बना सकते हैं। और अब इसमें डाल देंगे दूध। हम यहाँ पर फुल क्रीम का दूध ले रहे हैं और दो लीटर दूध ले लिया है। आप चाहे यहाँ पर दूध की मात्रा बढ़ा सकते हैं, जितना काफ़ी आप इसमें दूध लोगे उतना ही ज़्यादा टेस्टी और पावरफुल बनेगा। तो हमने इसमें ही डाल दिया है कद्दूकस किया हुआ नारियल और इसे यहाँ पर हल्का सा मिक्स कर लेंगे। अब ये मिक्स हो गया है तो अब यहाँ पर हाई फ्लेम पर इसे पकाएंगे। हाई फ्लेम पर दोस्तों पहले हम इसलिए पका रहे हैं क्योंकि नारियल जो होता है ना थोड़ा हार्ड होता है। तो अब इसे जिस तरह हम बना रहे हैं इस हिसाब से अगर हम बनाएंगे तो थोड़ा सॉफ्ट हो जाएगा। तो अब इसे यहाँ पर मिक्स करते रहेंगे और इसमें खद्दा आने तक पका लेंगे। और अब आप देख सकते हैं इसमें खद्दा आना शुरू हो गया है। इसे मैंने इसे बराबर साइड से तली से अच्छे से चलाती रही और इसे पकाती रही। खद्दा आ चुका है और अब आप देख सकते हैं ये थोड़ा सॉफ्ट हो चुका है। तो अब यहाँ पर हम डाल देंगे अपना जो हमने pethe ki mithaai का जो कद्दूकस किया था वो सारा इसके अंदर डाल देंगे।
आसानी से आराम से डालें दोस्तों, क्योंकि ये भारी होता है, वज़न होता है। अगर एकदम छोड़ोगे तो हो सकता है आपका दूध उड़कर आपके चेहरे पर या फिर हाथ पर लग सकता है, जिससे आपका फेस, हाथ ये जो है ना ख़राब हो सकता है, जल सकता है। तो इसे धीरे से डालें और आराम के साथ डालें। और अब इसे यहाँ पर हम इस तरह से चलाते रहेंगे और इसे खूब अच्छे से पकाएंगे तब तक ये दूध अच्छे से सूख ना जाए। दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना और साइड वाले घंटे भी ज़रूर दबा देना ताकि आपको हमारी नई वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाया करेगा। और अगर आप हमारे फेसबुक पर या इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को फॉलो करें, वीडियो लाइक दोस्तों में शेयर करें। प्लीज़ दोस्तों हमें सपोर्ट ज़रूर किया करेंगे, क्योंकि अगर आप हमें सपोर्ट करते हैं तो हमें बहुत ही ज़्यादा खुशी होती है और आपका ढेर सारा प्यार मिलता है। और अब इसी तरह से चलाते चलाते हमने इसको इतना पका लिया है कि इसका दूध बहुत ही काफ़ी सूख गया है। इसे मैं तब तक पकाऊंगी जब तक ये बिल्कुल एकदम गाढ़ा ना हो जाए और जितना भी दूध है सारा अच्छे से पूरा सूख ना जाए। अब आप देख सकते हैं मैंने pethe ki mithaai को खूब अच्छे से पका लिया, एकदम हार्ड हो चुका है, लेकिन इसमें अभी भी बुलबुले उठ रहे हैं। दोस्तों जो दूध था, दूध तो सारा सूख चुका है, लेकिन जो pethe ki mithaai होती है ना, इसमें शुगर होता है। और ये जो बुलबुले हैं ना, बुलबुले जो उठ रहे हैं, ये उठ रहे हैं जो चीनी का पानी होता है, जैसे इसी तरह इसमें मीठा जो होता है उसका पानी हो जाता है। तो ये भी सूख जाएगा और इसे तब तक पका लेंगे। तो लीजिए दोस्तों हमने ये अच्छे से पका लिया और आप देख सकते हैं इसमें बुलबुला उठना बंद हो चुका है, यानी हमारे यहाँ पर petha ki mithaai ka halva अच्छे से बनकर तैयार हुआ है। अब दोस्तों halva तो बनकर तैयार हो चुका है, लेकिन इसका कलर ज़्यादा अच्छा नहीं लग रहा है। तो अब इसका कलर खूबसूरत बनाने के लिए, इसे खूबसूरत दिखने के लिए तो हमें क्या करना चाहिए? आप चाहे तो इसे ऐसे भी रख सकते हैं, लेकिन हम इसमें कलर डालेंगे। और कलर मैं इसमें डाल रही हूँ येलो कलर। आप अपनी मनपसंद से कोई भी कलर डाल सकते हैं। इसको लाइट कलर बनाएंगे। लाइट कलर, येलो कलर जब हम इसमें डालकर इसका लाइट कलर होगा ना, बड़ा बेहतरीन और स्वादिष्ट लगेगा और देखने में बड़ा खूबसूरत। देखिए इसको अच्छे से हमने मिक्स कर दिया और आप इसका कलर देख सकते हैं। वाह, क्या बेहतरीन इसके कलर में लुक आया है। तो दोस्तों आप इसे देख सकते हैं किस तरह से ये बन रहा है। तो इसी तरह से जब आप इसे बनाएंगे तो आपका halva रेडी हो जाएगा। तो अब इसे हम एक प्लेट में कर लेंगे ट्रांसफ़र। तो दोस्तों अब बात कर लेते हैं इसके गुणों के बारे में, यानी किस चीज़ में ये फ़ायदा देता है। दोस्तों ये फ़ायदा देता है हमारे जैसे दिमाग कमज़ोर होता है, दिमाग की जो नसें होती है वो कमज़ोर हो जाती है और सिर में हमेशा दर्द रहने लगता है और बाकी आंखों में भी दर्द होने लगता है। तो दोस्तों इससे वो दर्द सारा गायब हो जाता है, चुटकियों में भाग जाता है। और इसकी खाने की विधि है सिर्फ इतना लेना है और आप इसे सुबह खाली पेट खा सकते हैं। और अगर आपके पास दूध है तो आप फुल क्रीम दूध से या कैसे भी दूध से आप इसे खा सकते हैं, तो और भी ज़्यादा ये पावरफुल हो जाएगा। तो दोस्तों, अभी तक तो हमने ये halva बनाकर दिखा दिया है और अब आपको हम दिखाएंगे इसकी मिठाई जमाकर। आप चाहे इसकी मिठाई भी जमा सकते हैं। सबसे पहले हमने यहाँ पर बटर पेपर ले लिया है, इसे बीच में से काट कर प्लेट में रखा और इसे घी से गार्निश कर लिया है। अब इसके अंदर हम थोड़ा सा पेस्ट और डालेंगे और इसे अच्छे से यहाँ पर सेट कर लेंगे। दोस्तों, आपको मैंने जो इसके फ़ायदे हैं वो तो मैंने बता ही दिया है, आप इसकी ट्राई ज़रूर करना। अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम है, सर में चक्कर आते हैं या फिर आंखों में दर्द रहता है, सिर में दर्द रहता है और उठते बैठते आंखों के आगे अंधेरी आती है, दोस्तों ये सब इसके खाने से गायब हो जाती है। और दोस्तों, और भी ज़्यादा जानकारी के लिए मेरे पिछली वीडियो पे ज़रूर जाइएगा, मैं इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, तो आप वहां पर डिस्क्रिप्शन में जाकर लिंक पे क्लिक करें और वो पूरी वीडियो सारी देख सकते हैं और आपको अच्छे से जानकारी मिल सकती है। तो अब यहाँ पर हमने इसे सेट कर लिया है, इस पे हम गार्निश कर देंगे इसकी खूबसूरती और भी ज़्यादा बढ़ाने के लिए पिस्ता। आप चाहे तो इसे बिना ड्राई फ्रूट के भी इसे ऐसे ही बना सकते हैं। तो दोस्तों, अब इसे भी हम यहाँ पर गार्निश करके इसे ऊपर से थोड़ा सा और सेट कर देंगे ताकि अच्छे से चिपक जाए। अब आप देख सकते हैं ये अभी गर्म है, नीचे को दब रहा है, तो इसके पीस अभी नहीं बन सकते, तो हम पहले इसे 20 मिनट के लिए फ्रिज में स्टोर कर लेंगे। आप इसे पंखे के नीचे भी सेट कर सकते हैं। तो अब यहाँ पर सेट हो चुका है, अच्छे से दब भी नहीं रहा है और ये अच्छा ठंडा भी हो चुका है। अब इसके पीस आराम से हम कट कर सकते हैं। सबसे पहले इसे हम पलट लेंगे और यहाँ से इसका बटर पेपर हटा लेंगे और आप इसे देखिए कितना अच्छे से इसकी सेटिंग हुई है, बहुत ही अच्छी तरीके से सेट हो चुका है। तो अब इसका हम यहाँ पर कर लेंगे कट। कट अपने मनपसंद से आप कर सकते हैं। वैसे कट मैं इतने करूँगी कि इस हिसाब से करेंगे जितना मैं एक मिठाई यानी एक बर्फ़ी लेने से हमारा जो खाने का तरीका है ना एकदम सही हो जाए। तो आप देख सकते हैं जितना मुझे खाना है ना सुबह का टाइम, सिर्फ उतना ही बड़े-बड़े पीस मैंने किए हैं ताकि हम एक पीस उठाए और फट से सर्व कर लें। तो आप देख सकते हैं दोस्तों सारी मिठाई बनकर तैयार हो चुकी है। आपको जैसा अच्छा लगे वैसा इसे बना सकते हैं। इसे halva बनाकर आप किसी बर्तन में पैक कर सकते हैं या फिर इस तरह मिठाई बनाकर भी इसे पैक कर सकते हैं। तो दोस्तों इसका लुक देखिए क्या गजब का, और इसमें देखिए कितना दानादार लग रहा है ना, बिल्कुल एकदम इमली केक की तरह। और ये देखिए दोस्तों एक साइड में halva और एक साइड में मिठाई, दोनों ही चीज़ हम इससे बनाकर आपको दिखा दिए हैं। आपको जैसे पसंद हो वैसे इसे आप बना सकते हैं। मिठाई बनाइए या फिर सीधा halva बनाइए, जैसे आपको पसंद हो वैसे बनाइए। तो दोस्तों कैसी लगी recipe? I hope आपको ये recipe बहुत ही ज़्यादा पसंद आई होगी। तो recipe पसंद आए तो वीडियो लाइक दोस्तों में शेयर ज़रूर करें और चैनल सब्सक्राइब करके प्लीज़ हमें सपोर्ट ज़रूर करें। फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को फॉलो करें, वीडियो लाइक दोस्तों में शेयर करें। चलते हैं, मिलते हैं अगले कोई recipe के साथ, तब तक के लिए बाय।